Kolkata का kalighat Mandir देवी काली को समर्पित एक प्रसिद्ध हिंदू मंदिर है। माँ काली का आशीर्वाद लेने के लिए देश भर से लोग इस मंदिर में आते हैं। kalighat Mandir Kolkata शहर में हुगली नदी पर एक पवित्र घाट है। समय के साथ नदी मंदिर से दूर चली गई। मंदिर अब आदि गंगा नामक एक छोटी सी नहर के किनारे है, जो हुगली से जुड़ता है। कहा जाता है कि कोलकाता शब्द कालीघाट शब्द से लिया गया है। कालीघाट को भारत के इक्यावन शक्तिपीठों में से एक माना जाता है, जहां शिव के रुद्र तांडव के दौरान सती के शरीर से विभिन्न अंग गिर गए थे और कालीघाट उस स्थल को प्रतिनिधित्व करता है जहां दक्षिणायन या सती के दाहिने पैर के पंजे गिरे थे। वर्तमान मंदिर उन्नीसवीं शताब्दी का है। हालांकि इसका पंद्रहवीं और सत्रहवीं शताब्दी के बंगाल के कुछ भक्ति साहित्य के संदर्भ में मिलता है। माना जाता है कि kalighat Mandir चंद्रगुप्त द्वितीय के समय से अस्तित्व में है। मूल मंदिर एक छोटी झोपड़ी के आकार का ढांचा था, जिसे राजा मान सिंह ने सोलहवीं शताब्दी में बनवाया था। वर्तमान संरचना अठारह सौ नौ में सबरना रॉय चौधरी के मार्गदर्शन में पूरी हुई। इस मंदिर में देवी काली की एक अनूठी प्रतिमा है। माँ काली की वर्तमान प्रतिमा दो संतों ब्रह्मानंद गिरी और आत्माराम गिरी द्वारा बनाई गई थी। मूर्ति की तीन विशाल आंखें और एक लंबी जीभ और चार हाथ है जो सोने से बने हुए हैं। मंदिर में पुष्प और मोर आकृति की टाइलें हैं जो इसे विक्टोरियन रूप का प्रदान करती है। इसके अलावा मंदिर में कुंडू पुकर नामक एक पवित्र तालाब है जो मंदिर परिसर के दक्षिण पूर्व कोने में स्थित है। इस तालाब के पानी को गंगा के समान पवित्र माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि पानी में बच्चे के वरदान को पूरा करने की शक्ति होती है। अब हम आपको बताते हैं कि कालीघाट मंदिर को मान्यता कैसे मिली, साथ ही बताने वाले हैं कि यहाँ पे कैसे पहुँचे। यह सब जानने के लिए वीडियो में अंत तक बने रहें और अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। एक पौराणिक कथा के अनुसार एक भक्त ने भागीरथ नदी में प्रकाश की उज्ज्वल किरण देखी। उसने प्रकाश स्थित किया और एक मानव पैर की उंगली के रूप में पत्थर के टुकड़े की खोज की। इसके आसपास के क्षेत्र में उन्होंने नकुलेश्वर भैरव का एक स्वयंभू लिंगम पाया। इन छवियों को उसने छोटे से मंदिर में रखा और जंगल में इनकी पूजा करने लगा। मंदिर की लोकप्रियता समय के साथ बढ़ती गई और इस तरह कालीघाट मंदिर को मान्यता मिली। अब हम बात करते हैं कालीघाट मंदिर जाने के लिए सबसे अच्छा समय कौन सा है। तो आपको बता दें कि कालीघाट मंदिर जाने का सबसे अच्छा समय नवरात्रि को माना जाता है, क्योंकि इस दौरान बड़ी धूमधाम से नवरात्रि मनाई जाती है।
इस समय आप यहां बंगाली लोगों को मां काली की पारंपरिक पूजा करते हुए देख सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि कालीघाट मंदिर कैसे पहुंचे। कालीघाट जाने के लिए आपको कोलकाता रेलवे स्टेशन के लिए ट्रेन पकड़नी होगी। स्टेशन से kalighat Mandir की दूरी लगभग बारह किलोमीटर है। यहाँ से आप कोई भी सार्वजनिक वाहन लेकर kalighat Mandir पहुँच सकते हैं। अगर मेरे दिए हुए जानकारी से आपको ज़रा सी भी सहायता मिली हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दे, ताकि मैं इसी तरह के वीडियो अपडेट करता रहूं। धन्यवाद। जय माँ काली।